प्रतिपल मम संस्मरणं संस्मरणे मात्रं त्वं हृदयस्यां मां वार्तां कथयाम्यहं कम। दुर्गा देवी का भव्य दिव्य भव्य मंदिर है बनारस में, वो प्रसिद्ध है।
जी। जी।
तो
किन कठिनाइयों का सामना प्रारंभिक स्थितियों में करना पड़ा आपको? जी।
आंख खोलकर सुबह सुबह मैं मन में कहता हूँ, प्रभु तेरा उपकार की मैं भारत में रहता हूँ।
जी।
सोई थे कबो रोई थे तोरे बिना ओ सनम, ऐसा बघेली में भी गा सकते हैं, ऐसी बात।
जी।
देखते थे लड़के किताब पढ़ते थे और हम जो है तो नहीं पढ़ पाते थे, परंतु त्योंथर के ही सर हैं राम नारायण, राम नारायण आदिवासी सर हैं, श्री राम नारायण आदिवासी सर।
जी। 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 जी।
तुम्हारा बार बार तबीयत खराब हो रहा है, अब हम तुमको नहीं रखेंगे यहाँ, ऐसा मतलब वो बोलते थे।
जी। जी।
राम अगर तुमका बोल दी जाए कि राम लिखे है तो का का लिखबा, कि देखिला एक नहीं दिखा है और ई मेरे से सब बता ही रहा है।
जी। जी। जी।
और लड़के थोड़ा डरा धमकाते, खूब डराते भी थे, मारते मारते भी थे।
जी। जी।
हमारी मम्मी जो है तो एकदम रोबे लागी, कहिन के बतावा लड़के ही लऊ आए, हमहू कहन कि सर जी हमहू किताब दे दे।
जी। जी।
तो एक राम आश्रय पटेल सर रहे, तो वो सब कहला कि देखा यह ना धरन के स्कूल नहीं आए, तो किताब उताब जब तुमका नहीं देखा तो तू का करबा किताब उताब लेके।
जी। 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 नमस्कार, मैं हूं अनुपम अनूप, आप देख रहे हैं khabardar news. आज हमारे साथ संस्कृत में गीतों को अनुवादित कर कर गाने वाले इंद्रजीत साकेत जी हमारे साथ हैं। इनकी शिक्षा दीक्षा की बात करें तो बनारस विश्वविद्यालय से इनकी शिक्षा अभी चल रही है और इनसे इनकी इस अद्भुत प्रतिभा के बारे में और जीवन के अनुभवों के बारे में हम बातचीत करने वाले हैं। तो सबसे पहले स्वागत करते हैं इंद्रजीत जी, हम आपका इस अपने खबरदार न्यूज़ पर स्वागत है आपका।
जी सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर, बहुत बहुत आभार और आप सभी को प्रणाम। जितने भी दर्शक श्रोता बंधु हैं, कुछ उसमें विशिष्ट विद्वज्जन भी सुनते हैं, उन सभी के प्रति मैं भगवत भाव से सादर प्रणाम करता हूं और आपको भी बहुत बहुत विशेष आभार व्यक्त करता हूं।
जी। तो इंद्रजीत जी, आपके शिक्षा दीक्षा का जो सफ़र शुरू हुआ तो उस बारे में हम थोड़ा सा आपसे प्रारंभिक स्तर पे पूछना चाहेंगे।
जी जी जी, आप आए होंगे तो आपको एक तालाब दिखाई दिया होगा, उसी तालाब के आसपास ही वो एक हमारी प्राथमिक पाठशाला है, भलुहा प्राथमिक पाठशाला के नाम से वो विख्यात है हमारे गांव में।
जी। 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 जी।
तो प्रारंभिक प्रारंभिक शिक्षा की अगर हम बात करें तो वहाँ ही एक से लेकर के पाँच पर्यंत, पहली से पाँचवीं पर्यंत हमारी जो शिक्षा हुई है वहीं हुई है।
जी। जी। जी।
तत्पश्चात कक्षा छः से ना होकर के कक्षा चार से लेकर के आठ आठ तक जो है हमारी शिक्षा यमुना प्रसाद शास्त्री नेत्रहीन महाविद्यालय रीवा में हुई।
जी। जी। जी।
तत्पश्चात कक्षा नौवीं से बारहवीं पर्यंत की जो हमारी शिक्षा है वो श्री हनुमान प्रसाद पोद्दार अंध विद्यालय दुर्गाकुंड में स्थित है।
जी।
दुर्गाकुंड दुर्गा देवी का भव्य दिव्य भव्य मंदिर है बनारस में, वो प्रसिद्ध है।
जी। जी।
तो उसी के जस्ट सामने ही वो स्कूल यानी विद्यालय स्थित है, वहीं मेरी शिक्षा हुई। तत्पश्चात आज हम काशी हिंदू विश्वविद्यालय, Banaras Hindu Hindu University, दूसरे शब्दों में लोग BHU भी कहते हैं, तो <clears throat> वहाँ आज स्नातक द्वितीय वर्ष यानी कि बीए सेकेंड ईयर में अध्ययनरत हैं, विषय संस्कृत से।
जी। जी। जी।
जी।
और जब आपकी शिक्षा दीक्षा की हम बात करते हैं तो प्रारंभिक दौर में प्रारंभिक शिक्षा आपके इसे गृह ग्राम से हुई है।
जी। जी।
और यहाँ पर आपको पढ़ाने के लिए विशेष शिक्षकों की भी अनुपस्थित रही होगी, विशेष शिक्षक भी नहीं रहे होंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, विशेष शिक्षक।
तो किन कठिनाइयों का सामना प्रारंभिक स्थितियों में करना पड़ा आपको?
देखिए, प्रारंभिक स्थितियों में आ, वैसे कठिनाइयाँ कोई नहीं, लोग आ, हमें भाई पुस्तक उस्तक पढ़ना तो आता नहीं था क्योंकि आ, हमको पता नहीं था, और जो भी शिक्षक थे तो भाई उनको भी इस विषय में <coughs> जानकारी नहीं रही कि दृष्टिबाधितों के लिए कैसे पढ़ाया जाता है, उनको कैसे वो किया जाता है।
जी। जी। जी।
लेकिन फिर भी कोई विशेष कठिनाई ऐसी नहीं रही। अगर कठिनाई थी तो केवल यही इसी बात की हमें मतलब अधिक समस्या होती थी कि भाई लड़कों को देखते थे, लड़के किताब पढ़ते थे और हम जो है तो नहीं पढ़ पाते थे, परंतु वो भी हमारे लिए कठिनाई नहीं, जो भी लड़के पढ़ते थे उसको मैं, हमारे जो भी सर पढ़ाते थे उसको मैं याद कर लेता था और मैं वहाँ सुनाता था।
जी। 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 जी।
जी।
और स्वयं के द्वारा पठन पाठन का आरंभ कब से प्रारंभ हुआ?
स्वयं के द्वारा पठन पाठन का आरंभ ये श्री यमुना प्रसाद शास्त्री नेत्रहीन महाविद्यालय रीवा में जब से ए, मैं जो है तो वहाँ प्रवेश पाया हूँ, तभी से मैं आ, अपने से जो है तो अपना पढ़ने लगा खुद।
जी। जी। जी।
जी, पुस्तक पुस्तक पढ़ने लगा। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं, यहाँ एक बात जो है तो बहुत अच्छी बात, हमें अपने गुरुजन वृंदों को यहाँ मैं धन्यवाद देता हूँ।
जी। जी।
भले और लोगों से पूछते थे और लोगों से पढ़वाते थे कि राम कैसे, ये कैसे लिखा है ये वो, लेकिन हमसे भी खड़ा होकर के पूछते थे।
जी।
एक त्योंथर के ही आ, सर हैं, राम नारायण राम नारायण आदिवासी सर हैं, श्री राम नारायण आदिवासी सर।
जी। जी। जी।
वो हमसे जो है तो हमको लोग, वैसे तो नाम इंद्रजीत है लेकिन घर में लोग रवि रवि कहते हैं, तो पूरा विद्यालय हमें रवि के नाम से जानता था।
जी। जी।
तो जब भी होता था रवि खड़े हो, जी सर, तो राम कैसन, राम अगर तुमका बोल दी जाए कि राम लिखे है तो का का लिखबा, तो पहले तो हम कहे सर जी हमको तो पता ही नहीं कि हम जो है तब कैसन लिखब, कहीं हमें कौन कौन शब्द आई, तो उसको इतना मतलब विधिवत बताए हुए थे कि हमसे पूछते थे तो हम फटाफट बताते थे।
जी। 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 जी।
तो और लड़कों को कभी कभी वो भी करते थे कि देखिला एक नहीं देखा है और ये मेरे से सब बता ही रहा है, थोड़ा अपन अपने देखिए हम अपने गांव में, ग्राम में हैं तो अपनी ग्राम में गिरा बघेली का प्रयोग कर रहे हैं, कोई आपको इसमें वो तो नहीं <laughs> है ना।
जी। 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 नहीं, कोई भी परेशानी नहीं।
तो वो लड़का देखा पढ़ ही रहा है, सब कुछ कही रहा, और तू लोग हा के नहीं पढ़ल पढ़ता लिखता देख दिखते हुए भी इस प्रकार से कहते थे, तो काफ़ी हमको वो होता था।
जी। जी। जी।
<clears throat> तो ये तो हमें सिर्फ जब मैं वहाँ प्रवेश लिया, एडमिशन लिया वहाँ यमुना प्रसाद शास्त्री नेत्रहीन महाविद्यालय रीवा में, तो बस हमें अक्षर पहचानने की बस वो थी। अक्षर पहचानने लगे, फिर हम तुरंत हम खुद ही कई लड़के हमसे पूछते थे कि ये ये शब्द है तो ये इससे क्या बनेगा, तो मैं उनको बताता था। तो तब से हमको लड़के बताए सर से कि सर ये पढ़ लेगा किताब उताब, और और लोगों को कॉपी बना कर देते थे शब्द के लिए, उनको छोटे छोटे शब्द, जैसे कि हमारे यहाँ उनको इमला कहते हैं, इमला दक्षता ऐसा वो करते हैं, इमला, कमल, अब घर चल नल, ऐसे छोटे छोटे शब्द बच्चों के लिए। तो उसी प्रकार से, लेकिन हमें जो है तो एक इमला की ही पुस्तक दी गई।
जी।
तो उस पुस्तक को मैं पढ़ करके उसे तीन चार दिन में मैं उनको पूरा सुनाया, लिखा और उनको दिखाया। तो फिर उन्होंने हमें कविता के लिए मतलब एक किताब दिया कक्षा चार की हिंदी, और कहा इसमें से आप जो है तो आ, पहले पाठ में एक भवानी प्रसाद मिश्र जी की लिखी हुई कविता है, प्रार्थना है, आंख खोलकर सुबह सुबह मैं मन में कहता हूँ प्रभु तेरा उपकार की मैं भारत में रहता हूँ। इस कविता को याद करके दिखाना है, सुनाना है। मैं उसको याद कर लिया। इससे पहले भी मैं आपको बताऊँ, आपको तो मैं बताया कि पाँच तक पढ़ा था, लेकिन सुनता था तो याद थी, लेकिन अब जो है तो अभ्यास ना करने से वो थोड़ा फिर से वो हो गई थी। लेकिन जब मैं किताब देखा तो तुरंत याद आया, मैं तुरंत फटाफट सुना दिया वहाँ।
जी।
जी, तो काफ़ी काफ़ी जो है तो लोग प्रसन्न रहते थे। अच्छा, इसको सीखने के लिए हमें कठिनाइयाँ भी हुई। आपको मैं बताऊं कि इसे सीखने के लिए हमें कठिनाइयाँ भी हुई। पहले तो हमको आता नहीं था ये पढ़ना, हमको लगता था कि ये कैसे होगा, हम कैसे इसको पढ़ पाएंगे, हमको बिल्कुल नहीं समझ में आता था। और लड़के थोड़ा डरा धमकाते, खूब डराते भी थे, मारते मारते भी थे। तो हम जो है तो इस चलते जो है तो हम कभी कभी बहाना भी करते थे, हमारा पेट पिराला है, हमारा तबीयत खराब है, अब हम घरे जाओ, ऐसा करके। तो एक बार हमारे यहाँ के वार्डन सर जो थे, तुम्हारा बार बार तबीयत खराब हो रहा है, अब हम तुमको नहीं रखेंगे यहाँ, ऐसा मतलब वो बोलते थे। तो अब वो नहीं रखे। अब हमारी मम्मी जो है तो एकदम रोबे लागी, कहीं के बतावा हम तुमका इतने कष्ट से जो है तो पढ़ाई ला है, ना रखी ही तो का करबा, कहाँ पढ़बा, का करबा, तुमका यह तुहार आधार है। और माँ मम्मी वहीं रोबई लागी। देखी जब रोबई लागी तो हम से नहीं सुनेगा। फिर तब हम कहन कि अब चाहे लड़का मारा चाहे कुछ करा, अब पढ़ा भाई का करिए हम। और वास्तव में फिर लड़कों के समझाने पर उतना तो नहीं समझ में आया, लेकिन जो हमारे शिक्षक थे व्यास सिंह यादव, वो भी दृष्टिबाधित टीचर, आप हम लोगों को इंग्लिश हिंदी पढ़ाते थे, तो ब्रेल में काफ़ी उन्हें जो है तो ब्रेल में दक्षता प्राप्त।
जी।
ऐसे तो कई हमारे गुरुजन वृंद थे जिन्हें ब्रेल में दक्षता प्राप्त रही, परंतु वे जो है तो उन्हें सिखाने में भी दक्षता प्राप्त थी।
जी।
सिखाते थे तुरंत लड़का समझ जाता था, सीख जाता था। तो इस प्रकार से वो हमें सिखाए, मैं तुरंत सीख गया। तब हमें थोड़ा सा बोध हुआ कि हाँ अब मैं कुछ कर लूँगा, अब हम मैं सीख लूँगा। तब से मैं भी एकदम उसी प्रकार से रहने लगा जैसे सब लड़के रहते थे, नहीं तो मैं एकदम पहले दब करके रहता था।
तो जैसा कि आपने बताया कि आपके प्राथमिक विद्यालय में शब्दों के संयोजन के विषय में काफ़ी अच्छे से बताया गया था आपको।
जी, जी, जी।
ब्रेल लिपि से आपका पहली बार सामना कब हुआ?
ये कक्षा चार में ही जब यमुना प्रसाद शास्त्री नेत्रहीन महाविद्यालय में हुई हुए हम तभी।
जी।
इससे पहले भी एक बार हमको जो है तो अब भाई पहले हमको नहीं, पहले जो है तो किताब उताब हम लोगों को सबको मिलती थी, भाई लड़के ही लऊ आए, हमहू कहन कि सर जी हमहू किताब दे दी।
जी।
तो एक राम आश्रय पटेल सर रहे, तो सब कहला कि देखा यह ना धरन के स्कूल नहीं आए, तो किताब उताब जब तुमका नहीं देखा तो तू का करबा किताब उताब लेके, ऐसे मतलब वो कहे।
जी। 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 जी।
और एक बूढ़ा परसिया से हैं डॉक्टर मतलब श्रीनिवास पंडित जी हैं, तो वो हमेशा जो है तो प्रेरित करते थे, इंद्रजीत रीवा में नाम लिखायला अपन, इंद्रजीत रीवा में अपन नाम लिखायला।
जी। जी। जी।
ऐसे कई सर थे, सीताराम आदिवासी सर, हमारे कई राजकुमार माझी सर, अरे उनका तो हम बहुत डेरा रहन, बहुत मतलब जो है तो दहाड़ रहे, उनके दहाड़ से लड़का मतलब जो है तो डेरा रहे, अपना से बता दे।
जी। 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 जी।
<laughs> जी तो <clears throat>
जी। तो काफ़ी प्रेरणा जो है तो आपके विद्यालय से प्राथमिक स्कूल में जो है तो मिली कि आपको आगे पढ़ना है और एक बेहतर व्यक्तित्व का निर्माण खुद के भीतर करना है।
जी। जी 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 बिल्कुल। और इससे पहले मैं ब्रेल लिपि जब एडमिशन नहीं लिया था रीवा में, तब भी मैं स्लेट जो होता है ब्रेल राइटिंग स्लेट, वो हमारे श्रीनिवास सर के मतलब संयोजन से, उनके माध्यम से हमें पता नहीं वो कैसे भी हमें दिलवाए और वो हमें ब्रेल राइटिंग स्लेट हमें मिला।
जी। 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 जी।
तो अब हम उसके बारे में तो नहीं जानते थे, वो भी नहीं बताए थे, वो केवल कहते थे इंद्रजीत तुमका एक एक खंधा में छः छः छेद करई का है ऐसे।
जी। जी। जी।
अब हम कहन सर जी छः छः छेद करे से का होता है, ये कौन शब्द बना था, का बना था कि खा बना था, तो कहीं नबिया हम नहीं जानी, तो एक हम किताब में पढ़ के बताओ।
जी। जी।
फिर हो गया जो है तो उनसे भी हमारी मुलाकात नहीं हुई और आज तक हम उनसे नहीं मिले हैं।
जी। जी। जी।
और जो है तो फिर जो है तो एडमिशन ले लिए, तो फिर समझने लगे, उसको समझ में आने लगा हमें।
जी।
जी।
और यहाँ जब प्राथमिक विद्यालय पढ़ते थे, कुछ यादें, कुछ अनुभव हमारे दर्शकों से साझा करना चाहें तो?
प्राथमिक विद्यालय में देखिए आपको बताएं, जब छोटे छोटे मतलब साथी रहते थे, हम लोग भी छोटे थे, तो समय थोड़ा आनंद कुछ और रहता था।
जी। जी। जी।
जब रोज घरे में लेके ओरहन मतलब पहुँचे रहा, हमार दाई भरे ओरहन लेके पहुँचा, वह मतलब दृश्य आज कबो कबो मतलब नहीं भूलाई।
जी। जी।
जब कबो आवत है तो कबो लागत है कि जो है तो वह बचपना फिर से आवे।
जी। जी।
<laughs> आदमी खेलन खान और कोनो गलती होती है, हमारे अशोक भैया हैं, इन्हों लोग मतलब डांटत फटकार रहा हमका काफ़ी, इनका लोगन का हम अब डराई थे, पहले से हम बहुत डरा रहन।
जी। जी। जी।
अगर कहाँ कुछ भी हो, छोट में भी अगर कुछ हम वो करते रहे तो हमारी दादी कहे देखा अशोक भैया आवल रहा, अशोक भैया आवल रहा लाठी लेके, तब हम लोग जो है तो तुरंत जो है तो सब वो हो जाते थे कि भाई भैया आवल रहा।
जी। जी।
<laughs> जी।
और संस्कृत का रुझान जो संस्कृत कब से जो है तो पढ़ने की इच्छा मन में जागृत हुई?
संस्कृत देखिए कक्षा छः से हम मतलब पढ़े।
जी।
ऐसे ही यही देखिए कारण यही रहा, मैं बदमाशी में बार बार भाग जाता था।
जी।
तो वार्डन सर के नज़र में मैं थोड़ा सा मतलब वो हो गया था।
जी।
आ, मतलब कि चढ़ गया था ये कि ये लड़का बदमाशी करता है, ये लड़का बिल्कुल काम का नहीं है।
जी। जी।
यहाँ तक कि कभी कभी वो जाति सूचक शब्दों से भी वो करते थे, संबोधित करते थे।
जी।
आ, तो फिर जो है तो हमको काफ़ी वो लगता था कि बतावा हम कौन में के वार्डन साहब के नज़र में अच्छे हुई।
जी।
लेकिन जो है तो ऐसा हुआ कि वो संस्कृत में पढ़ाते थे कक्षा छः में।
जी।
कक्षा छः में पहला ही पीरियड उनका संस्कृत रहा।
जी।
तो कक्षा छः में जब संस्कृत पढ़ाते थे लड़के प्रतिदिन आते, आज वार्डन साहब ओका मुर्गा बनाइन, आज वार्डन साहब ओका मारिन हा, भैया श्लोक याद कैली हा।
जी। जी। जी।
ये पहले श्लोक खूब मतलब छः में है त्वमेव माता च पिता त्वमेव, तो जय हिंद का देखी वही जो है घूमर रहे त्वमेव माता च पिता त्वमेव, यह सब रटाए।
जी। जी।
विद्या ददाति विनयम विनयाति आति पात्रताम पात्रत्वात् धनमाप्नोति धनात् धर्मः ततः सुखम, सब रटना।
जी।
तो हम कही कि ई काहे, कहा अरे यार तुहू जाबत तोहरो वैसे होई, तुहू को रटै के पड़ी। हम कहन कि काहे के पढ़ावत है, कहन वार्डन साहब।
जी।
हम कहन अच्छा। तब फिर जो है तो हम कक्षा पाँच की परीक्षा दिए और परीक्षा देने के बाद जो है ये हुआ कि आपको बताएं, लड़कों से हम कहे भाई किताब तू लोग हमका संस्कृत के दई दा, कहीं हमका जमा करे के पड़ी। तो हम कहन यार कुछ भी करा हमका किताब तू दई दा संस्कृत के, आ हम पढ़ के हम पढ़ब। फिर सर से वहाँ झूठ बोल दिया, सर जी हेराई गए, अब हेराई गए, नहीं मिली किताब। तो वो जमा नहीं किया, वो हमको दे दिया और दे दिया। मैं जो है तो उसको जब छुट्टी के समय में उसको पूरा पढ़ा, उसमें जो पठ धातु और मतलब धातु रूप, शब्द रूप में बालक का रूप, राम का रूप, ये सब याद कर लिए जब हम उसमें, और कुछ श्लोक भी याद किए। तो जब उनकी प्रथम कक्षा जब शुरू हुई तो कहे कौन कौन लड़का श्लोक याद किया है, ऐसा वो बोल रहे थे। तो हम कहे भाई सब लड़के चार चार श्लोक सुनाए, लेकिन हम उनको जब दस श्लोक सुनाए, हाँ ये लड़का दस श्लोक याद किया है, दस श्लोक याद करी ये लड़का काम के लड़का है। ऐसा जब इतनी तारीफ जब मैं सुना तो मैं कहा अब संस्कृत ही पढ़ब, अब इनका हम वार्डन साहब को खुशी करे को कुछ भी करे पड़ी हमका।
ये आपके जीवन का पहला अनुभव था संस्कृत के लेकर, उसकी प्रेरणा को लेकर।
जी, जी जी बिल्कुल। थोड़ा देख पहले तो जरूर लग रहा था कि बुरा लगता है, लेकिन इसका असर जब व्यक्ति सफल होता है तो बाद में वास्तव में तब फिर पता चलता है कि नहीं हमार महतारी बाप हमरे अच्छे खीतिर मार रहे हैं, हमार हम हमार सरजी हमको अच्छे खीतिर मार रहे हैं। नहीं तो पहले तो अगर सरजी मार रहे हैं तो भाई पहले आप बल्कि पछ, पछताते भी हैं कि पहले अगर सर और थोड़ा भी कुछ कहते थे तो आ आ करके यहाँ भाई बाल बुद्धि थी तो आ करके मैं थोड़ा जो है तो एक के चार दाई आज हमका सरजिया में कहीं, दाई बाबा आज हमका सरजिया में मारिन, तो दाई बाबा भी भाई अब भाई नहीं वो होता भाई हर माँ बाप से तो भाई लोग जाते भी थे कि सर, मास्टर साहब हमारा लड़का हमारा नाती में कह रहा तो का सही आए। तो फिर जब सरजी सही सही बता देते थे तो वहाँ दाई बाबा हम ही को डांटते थे, नरे ये मैं कर रहे, तो फिर वहाँ चुप हो जाते थे। <laughs> तो ऐसा भी वो रहता था। तो जब वार्डन साहब के उससे हम आज जो है तो यहाँ हैं, तो वास्तव में ये लगता है कि जिस प्रकार कुम्हार बाहर से घड़े को तो बहुत मतलब उसको कितना गढ़ता है, कितना मतलब वो करता है, लेकिन अंदर से उसको संभालता भी रहता है कि कहीं गड़बड़ ना हो जाए, कहीं गड़बड़ ना हो जाए।
जी।
उसी प्रकार माँ बाप, गुरुजन वृंद, ये सब जो भी बाहर से तो इतना क्रूर, ये क्रूर व्यवहार करते हैं, देखने में तो क्रूर क्रूर व्यवहार लगता है, लेकिन कितना बड़ा उसमें अंदर हित छिपा हुआ है ये सिर्फ माता पिता और गुरुजन ही जानते हैं।
जी।
अब आप ही देखिए क्या होता है कि अगर बच्चा कभी तबीयत उसकी खराब हुई, अब उसको जो है तो फोड़ा हो गया, चीरा लग रहा है, तो लड़का बिलबिला रहा, बच्चा वो कर रहा, लेकिन माता पिता क्या करते हैं कि डॉक्टर कहते हैं कि इनको पकड़िए, उनको बांध देते हैं, पकड़ते हैं।
जी। जी।
ये बहिरंग दृष्टि से तो ये क्रूर क्रूर व्यवहार हो रहा है, परंतु उसमें अंदर कितनी हित, मतलब जो है तो कितनी बड़ी करुणा है, कितना हित है, ये सिर्फ वो बालक नहीं, अबोध बच्चा नहीं समझ पाएगा।
जी। जी।
आप गलत तो नहीं कह रहे हम? बिल्कुल नहीं समझ पाएगा अबोध बच्चा।
बिल्कुल नहीं।
वो तो यही कहेगा कि हम महतारी जो है तो खड़े खड़े वहीं चिरबाबल लाही, और हमारे दर्द करल है, नहीं कुछ करल, उल्टा बांधल लाही।
जी। जी।
अरे <laughs> है ना, माता पिता को ये रहता है कि आज चिरबा दे, थोड़ा थोड़ा दो दो चार मिनट रोई ले, एक के बाद तो फिर एकदम सही हो जाए तो अच्छा हो जाए।
जी।
उसी प्रकार से भाई थोड़ा माता पिता को ये लगता है कि डांटब मारब मारब गरियाब थोड़ा बुरा तो लागी, लेकिन सुधर जाई तो सुधरी जाई, तो जीवन बन जाई, जब न सुधरी तब फिर का।
जी। जी।
तो ऐसा। और वैसे देखिए, अगर उसको क्रूर व्यवहार ही करना होता, माता पिता को अगर क्रूर व्यवहार, तो कोई बच्चा, कोई अदर व्यक्ति अगर उसके बच्चे को मार दे तो देखिए माता एकदम सिंघनी की तरह जो है तो उस पर झपट पड़ती हैं।
जी। जी।
तो ऐसा होता है देखिए। तो
कहने का तात्पर्य यह है कि वर्तमान की कठोरता भविष्य की मधुरता के लिए बहुत आवश्यक है।
जी बहुत आवश्यकता है। कबीरदास जी ने लिखा ना है, गुरु सी गुरु कुम्हार शिष्य कुंभ है।
जी। जी।
गुरु जो है तो कुम्हार है और शिष्य जो होता है वो घड़ा के आकार से है, कच्चे मिट्टी, तो उसको जो है तो वो गढ़ गढ़ के मतलब उसको इतना गढ़ते हैं और अंदर से, लेकिन भाई उसमें वो रहता है कि कहीं ये लड़का मतलब जो है तो हित छिपा रहता है कि आज हम एक मारी लाए तो यह काल जो है तो बड़ा आदमी बन के दिखाई, ऐसा होता है।
जी। जी, कच्चे मिट्टी के तरीके से। जी। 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 और जब यहाँ से रीवा की स्कूल से आपका प्रस्थान बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की ओर हुआ, तो कैसा कैसी ये यात्रा थी?
जी।
क्या मन में चल रहा था?
देखिए, पहले तो हमको लगा बनारस में जब हम गए तो हमको लगा कि मन में जब एडमिशन हो गया तभी हमको लगा कि यार हियन रहा तो सब लोग बोला चाल रहे हैं, अपने मन में देखिए अपने ही भाषा में सोचते हैं, हम आपको बताएं तो हियन रहन तो सब बोला चाल रहे हैं सब, अब हुअन रहा तो कैसन पता नहीं क्यों हमार मदद करी कि ना करी, ऐसा सोच करके गए।
जी। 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 जी।
लेकिन उससे ठीक विपरीत हुआ, जैसा हमने सोचा, हमने निगेटिव थिंकिंग रखी, परंतु वहां जाकर पॉजिटिव थिंकिंग हुई, नकारात्मक सोच सकारात्मक सोच में परिवर्तित हुई।
जी। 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 जी।
जी
और संस्कृत के गानों की बात आपकी बहुत चर्चा होती है और विश्व पटल पर आप अपनी इस प्रतिभा की वजह से छाए हुए हैं।
अरे।
और तो इसका ख्याल लोग संस्कृत जब पढ़ते हैं तो हमने देखा है कि महाभारत भगवत गीता की ओर जाते हैं, रामचरितमानस की ओर जाते हैं, प्रवचनों की ओर जाते हैं, भगवत भजन की ओर जाते हैं। तो इन सब के साथ आपने एक मतलब अद्वितीय प्रतिभा का निर्माण स्वयं के अंदर करने का प्रयत्न किया कि बॉलीवुड और स्थानीय भाषा के गीतों को संस्कृत में अनुदित करने का प्रयास किया। तो ये ख्याल कहाँ से आया आपके मन में?
देखिए, इससे पूर्व जो है, जो आप हमने कई गाने गाए हैं, धीरे धीरे से मेरी ज़िंदगी में आना और तेरी आँखा का यो काजल, मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू, इन गीतों का अनुवाद संस्कृत में हो चुका था।
जी। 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 जी।
हमारे बहुत बड़े आ, मतलब विद्वत वरेण्य हैं वो तो।
जी।
अगर उन्हें हम कालिदास, इस बार कालिदास की अगर संज्ञा दें वर्तमान युग में तो अतिशयोक्ति नहीं होगी।
जी। जी।
तो श्री पंकज झा जी, उन्हीं के गाए हुए गीत को मैं भी गाया तो काफ़ी मुझे अच्छा लगा और मुझे भी लगा कि शायद ऐसे ही संस्कृत में वो हो सकता है, बिल्कुल संस्कृत का विकास हो सकता है।
जी। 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 जी।
तो मुझे इतन, इतनी प्रसन्नता हुई और मैं उसको गाया, तब लोगों को ये लगा कि इंद्रजीत साकेत बनाया, इंद्रजीत साकेत गाया, इंद्रजीत साकेत गाया।
जी।
हाँ, हालांकि मैं कई बार ऐसा, कुछ लोग बार बार ये आप गाए हैं, आप गाए हैं, आप बनाए हैं, तो कई बार हम भाई कहे हाँ हम बना हम बनाए हैं, ऐसा भी हमने कहा, ऐसी बात इसमें नहीं है।
जी। जी। जी।
लेकिन बाद में फिर हम कहे कि नहीं ये ठीक नहीं है, अच्छा भी नहीं है, आ, भाई जिसका जिसकी कृति है उसी का नाम हो तो अच्छा होगा।
जी। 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 जी।
भाई हम गाएंगे, हमारे गाने के लिए प्रसिद्ध होंगे ही, हम तो प्रसिद्ध होंगे ही, लेकिन उनका गाया हुआ और उनका लिखा हुआ गाना है तो आ, ऐसा नहीं हम भाई नाम उसमें बता दें।
जी। जी।
पहले मैं नाम नाम नहीं जानता था, जब मैं मेरा वीडियो वायरल हुआ तो उसमें भी मैंने कहा कि मैंने यूट्यूब में सुना, इसमें अपनी कोई बड़ाई नहीं है।
जी। जी। जी।
तो इस प्रकार से जो है तो तब मेरे मन में आया और मैं भी थोड़ी थोड़ी गानों को अनुवाद कर, मतलब थोड़े थोड़े गानों को अनुवाद करने लगा हूँ और मैं थोड़ा बहुत करता हूँ।
जी।
देखिए अभी उतना हमको उतनी दक्षता तो प्राप्त नहीं है, इसलिए मैं तुरंत तुरंत नहीं कर पाता हूँ।
जी। जी।
हमें कम से कम सात आठ दिन, एक हफ्ते, पंद्रह दिन, बीस दिन लग जाते हैं।
जी।
और देखिए कभी कभी थोड़ा सा वो होता है, मतलब कि शब्द नहीं मिल पाते हैं तो दिक्कत होती है।
जी। थोड़ा सा कुछ लाइनें धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना संस्कृत में।
जी। अब इसी को, इसको तो बहुत लोग सुनते हैं, लेकिन अब आपको भी, आपके चैनल में भी इसको हम रिकॉर्ड करते हैं।
जी। जी।
प्रतिपल मम संस्मरणं संस्मरणे मात्रं त्वं हृदयस्यां मां वार्तां कथयान्याहं कम्। प्रतिपल मम संस्मरणं संस्मरणे मात्रं त्वं हृदयस्यां मां वार्तां कथयान्याहं कम्। तव मम मम तव एक प्राणः एक प्राणः किं कुर्याम्। भ्रमाणि नृत्यानि गायानि लेख्यामि तव कृत किं कुर्याम्। शानैः शानैः माम जीवने आगच्छ शनैः शनैः मम हृदयं चोरय। <clears throat> त्वत्कः प्रेम कते मे शुभ्रे प्रियता मे। शतमेलने जानीहि ज्ञापने। सायं हि तत् कार्यं हि तत् त्वां विना सुप्रिये। निद्रा नहीं त्वरामो नहीं त्वां विना सुहृदे। सायं हि तत् कार्यं हि तत् त्वां विना सुप्रिये। निद्रा नहीं त्वरामो नहीं त्वां विना सुहृदे। तव मम मम तव एक प्राणः एक प्राणः किं कुर्याम्। भ्रमाणि नृत्यानि गायानि लेख्यामि तव कृत किं कुर्यां। शानैः शानैः मम जीवने आगच्छ। शनैः शनैः मम हृदयं चोरय। त्वत्कः प्रेम कते मे शुभ्रे प्रियता मे। शतमेलने जानीहि ज्ञापने। तव मम युग जीवन सुश्रयुग श्रावयामि दहन्तुं सर्वान्। त्वं सदूरेऽहम् एकाकी सखीरे प्रार्थये सदा परमेशां। त्वं विना दिन मम गतमेकवर्षं मम भवदुर्दशा मम भवदुर्दशा। स्थितिसान् सर्पान् मम विज्ञापय प्रत्यवर्तय कदापि त्वं मम पर्त एहि नो। शायेऽहं किल खेद्येऽहं त्वां विना सुप्रिये। यानी सोई थे कबो रोई थे तोरे बिना ओ सनम। ऐसा बघेली में भी गा सकते हैं ऐसी बात।
जी।
शाये हम किल खेद्ये हम त्वां बिना सुप्रिये। प्राप्य सर्वं गतं मे त्वां विना सुरमे। तव मम मम तव एक प्राणः एक प्राणः किं कुर्याम्। भ्रमाणि नृत्यानि गायानि लेख्यामि तव कृत किं कुर्याम्। शनैः शनैः मम जीवने आगच्छ। शनैः शनैः मम हृदयं चोरय। त्वत्कः प्रेम कते मे शुभ्रे प्रियता मे। शतमेलने जानीहि ज्ञापने। शतमेलने जानीहि ज्ञापने। शतमेलने जानीहि ज्ञापने। ऐसा ये।
आपके गीत को सुन के लग रहा है कि एक अद्भुत ध्वनि के साथ ही एक अद्भुत स्वर, सुर जो दैवी उपलब्धि कही जा सकती है, दैवी शक्ति, और जो आपके कर्म के, जो आपके कर्तव्य परायणता निष्ठा है, तो उन दोनों का एक सफल संयोजन सुनने को हमें मिल रहा है।
<laughs> अरे।
और यही कारण है कि लाखों करोड़ों की तादाद में दर्शक हैं जो आपको हृदय से बहुत ही प्यार करते हैं?
ये तो बात बहुत लोग हमारे पास तो कभी कभी तो मैं फ़ोन में इतना वो हो जाता हूँ, मैं कभी कभी कहता हूँ कहाँ से फ़ोन इतना आ रहा, क्योंकि कभी कभी इतना मैं व्यस्त ही हो रहा होता हूँ, एक फ़ोन कटने नहीं पाता तब तक दूसरे कॉलर बन जाते हैं लाइन में, ऐसा भी होता है। तो मैं वो होता हूँ कभी कभी, लेकिन फिर आ, मम्मी लोग कहत अरे तुमका माना था क्यों तब न लगावल रहा उनकर, नहीं तो आज तक नहीं जाना रहे तो नहीं लगावल रहे, जब जाना रहा तोरे बारे में पता है तब लगावल रहा, ऐसा वो कहते हैं लोग।
जी।
जी, तो हालांकि काफ़ी अच्छा लगता है। हमारे पास देश विदेश से अभी कुछ दिन पहले दुबई से फ़ोन आया और अमेरिका से भी हमारे पास, अमेरिका के अपने रीबई के रहैया ही मान ली, अमेरिका में भी वो रह रहे हैं बिमल तिवारी। तो एक दिन हम हमारे पास लगाए तो वहाँ जो है तो जिस समय अपने यहाँ बारह बज रहा था उस समय वहाँ रात्रि के तीन बजे हुए थे। तो लगाए और फिर जो है तो हम कहे कि अपने यहाँ का जैसे ये है इंडिया का अपना कोड है जीरो इक्यानवे, लेकिन वहाँ का कुछ दूसरा ही रहा। तो हम सोचे कि ये नया नंबर और अजीब सा है, ये अलग कोड है इसका। फिर हम उस पूछे, आ, हेलो, उठाए फ़ोन तो कहे हाँ आप कौन कहाँ से, तो बताए हम अमेरिका से बोल रहे हैं। तो हम कहे अच्छा अमेरिका से जी, और वो बताए, हम कहे अच्छा तभी जो है तो ये कोड जो है दूसरा लग रहा। फिर कहे अपना का कैसन के पता चला कि यह दूसरा कोड बतावल्ला है। तो हम कहन कहे अपना अपना अमेरिका के हन बघेलू जानी थे। तो कहिन कि हाँ हम रीवा के रहिया हन, अमेरिका में आके जॉब करी थे, ऐसे जो है तो हम बघेली बोली ला है। हम कहन अरे वाह बहुत अच्छी बात है, कम से कम देश विदेश में भी अपने रीवा के। और जब अपने व्यक्ति अपने कहीं का भी एक पंछी भी एक अगर सुग्गाव जाए के अगर अपने रीवा के अगर हम कहूँ बाहर हन सुग्गाव जाए के बघेली बोल दे अगर, तो बहुत खुशी होती कि हाँ हमरे रीवा के कोई कुछ आवा है क्यों, ऐसा मतलब बहुत प्रसन्नता होती जी।